राज धनवार थाना शेदर के रेतनपुर निवासी प्रवीन कुमार महतो ने सोमवार को समाहर नाले पहुचकर पुलीस अधिक्षक के नाम आवेदन दे कर मारपीट मामले के अभ्यूक्त को गरफतारी की मांग की है। आज तक एक भी अभ्यूक्त की गरफतारी नहीं हुई है। पुलीस अधिक्षक से मांग करते हुए कहा कि आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफतारी की जाए। 2023 में 19 मारत की दिन बहुत बेरहमी से हमारे पिताजी पुरे परिवारत मारा गया। जिसमें की हमारी बीबी नीतु कुमारी जो की डेड़ महनी की परसूती थी। उससे भी बेरहमी से मारा गया था। जिससे मेरा एक डेड़ मां का बच्चा एक मां अपने मां का धूझ नहीं पी पाया। हमारे पिताजी को इस तरह से मारा जो 5 दिन तक अस्पदा में भरती रहा। इसकी बाउजीर परसासन कोई कारवाई नहीं कर रहा। अगला चाचा मधार उससे परी भाईबाल वारा कहता है तो खाना फुरिस करने से हमारा कुछ नहीं होने वाला है। हमारे हाथों में हैं मुल्टी में हैं। तुम जहां के दोड़ो कुछ नहीं होने माला ते रहा। अब क्या मांग कर रहा ह। हमांग कर रहा ह। उनको बस उचित कारवाई होना चाहिए। उन्होंने हमारे पर DSP किया। हमने वह भी किया। काव, DSP साहब अगर हम दोशी हैं तो सर हमने कारवाई करो। लेकिन बस कारवाई करो। चुक रहें सर अगला बत जान से माग दे। कहते कहते माग दिया साहब, हमने थाने शनकतरबात कोड में सन्हा कराएं। अगर आप अपने बच्चों के लिए रेडिमेड स्कूल ड्रेस या कपड़े लेकर सलवाना चाहते हो तो गांधी चौक से शंभु वस्ताले अवश्य पढ़ारें। यहां कार्मन, DAV, Polly Cross, SSDM या अन्य कई स्कूलों के स्कूल ड्रेस गोलसल दाम में उपलग है। और अगर कपड़े लेकर ब्रस सिलवाना चाहते हो तो उसकी भी ववस्ता है। तो स्कूल ड्रेस के लिए अवश्य पढ़ारें। हमारा पता शंभू वस्ताले गांधी चौ गिरेडी। करते हैं करते हैं